नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप लोगों का मेरे YouTube channel Sameer Pathshala में। दोस्तों, पिछली वीडियो में, पिछले लेक्चर में हमने पढ़ी थी Macbeth की पूरी नरेशन, पूरी स्टोरी को हमने समझा था। इस लेक्चर में हम William Shakespeare के द्वारा लिखा गया प्ले Macbeth, जो कि एक ट्रेजेडी है, उसके सारे Multiple Choice Questions को कवर करेंगे। जिन लोगों ने अभी तक उस स्टोरी को नहीं पढ़ा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आप लोगों को उसका लिंक दे दिया है, आप चाहें तो उसकी पूरी की पूरी स्टोरी को पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो Multiple Choice Questions पर, जो कि Macbeth प्ले के हैं। पहला क्वेश्चन है, और with whom were the Scottish at war at the beginning of the play? Scotland की सेना स्टार्टिंग ऑफ the play में किसके साथ वार पे थी? नॉर्वे के साथ, डेनमार्क के साथ, पोलैंड के साथ और इंग्लैंड के साथ। इनमें से किसके साथ वो वार पे थी? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर जो है वो नॉर्वे है। नॉर्वे की सेना के साथ वो थी वार में। जब प्ले की स्टार्टिंग होती है Macbeth प्ले की, तो उसकी स्टार्टिंग में किसके साथ थी नॉर्वे की सेना? स्कॉटलैंड की सेना नॉर्वे की सेना के साथ युद्ध कर रही थी। तो पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे क्लियर होता है। दूसरा क्वेश्चन है, what title is Macbeth given after his victory described in act one? पहले एक्ट में कौन सा टाइटल दिया जाता है Macbeth को जब वो युद्ध जीत के आ रहा होता है नॉर्वे की सेना से, तो उसको जो किंग डंकन है वो क्या टाइटल देते हैं? Thane of Cawdor, Thane of Ross, king of Scotland and Prince of Cumberland. तो दोस्तों यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर ए है then of coder, वो बिल्कुल सही है, क्योंकि जब Macbeth युद्ध जीत नहीं जीता था उससे पहले जो था वो then of Glamis था ओनली। उसके बाद जब ये युद्ध जीत के आता है नॉर्वे की सेना से, तो राजा डंकन इसे then of coder भी बना देते हैं। तो इसका ऑप्शन ए सही है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, who does Duncan name as his successor? जब वहां से नॉर्वे की सेना को युद्ध हराकर स्कॉटलैंड की सेना वापस आती है तो किंग डंकन दो घोषणा करते हैं। एक तो Macbeth को वो then of coder बना देते हैं, दूसरा वो एक और घोषणा करते हैं, इसमें वो क्या घोषणा करते हैं ये पता चलेगा। तो यहाँ पे क्या है कि अपने बाद उन्होंने किसको अपना उत्तराधिकारी घोषित किया था, तो मैकडफ को, बैंको को, मैकलम को या फिर Macbeth को। तो दोस्तों जो ये मैकलम है ऑप्शन नंबर सी में, ये उनका बड़ा बेटा है। मैकलम जो है डंकन का बड़ा बेटा बेटा है, जिसे राजा डंकन ने कहा था कि मेरे बाद मेरा बड़ा बेटा मैकलम यहाँ का उत्तराधिकारी होगा। जो स्कॉट स्कॉटिश है, स्कॉटलैंड है, वहां का राजा कौन बनेगा? मैकलम बनेगा। तो ऑप्शन सी इसमें सही है।
क्वेश्चन नंबर फोर है what is the genre of the play Macbeth. Macbeth किस तरह का प्ले है, क्या उसका जोनर है? कॉमेडी, ट्रेजी कॉमेडी और ट्रेजिडी और नन ऑफ the above. दोस्तों Macbeth जो है वो एक ऐसा प्ले है जो बहुत ही डरावना है। वहाँ के लोग इसका नाम लेना भी पसंद नहीं करते थे, लेकिन कोई अगर गलती से नाम भी इसका ले लेता था तो वो तीन राउंड एंटी क्लॉकवाइज मारते थे, जिससे उसके साथ जो अनहोनी होने का डर है वो खत्म हो जाए। तो तीन राउंड वो उल्टे मारते थे और उसके बाद थूकते थे, कुछ ऐसे शब्द बोल के थूकते थे ताकि ये एक टोना टोकटा बन गया था जिसने Macbeth नाम ले लिया, ऐसा लगता था कि उसके साथ कुछ ना कुछ अनहोनी होगी, तो उस अनहोनी से बचने के लिए ऐसा वो लोग करते थे। तो इसका जो जोनर है वो है tragedy. Question number answer number C जो है इसमें बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है name present king of Scotland. जब प्ले की स्टार्ट होता है, स्टार्टिंग से ही प्ले का जो किंग होता है वो कौन है, किस प्ले को पढ़ रहे हैं अभी? Macbeth प्ले को पढ़ा था हमने, स्टोरी में आपको समझा चुका हूं। इसमें हम Multiple Choice Questions को पढ़ रहे हैं। तो ए है डंकन, बी है Macbeth, सी है मैकलम और डी है मैकडफ। तो दोस्तों यहाँ पे जो डंकन है ए बिल्कुल सही है। Macbeth जो है इसका एक जनरल है जो कि ग्लैमिस का थेन होता है, यानी कि वहां का सेनापति या राजा कह दो एक तरह से। तो वहां का राजा होता है ये ग्लैमिस का, और मैकडफ जो होता है then of five होता है। तो दोस्तों यहाँ पे स्कॉटलैंड का भी राजा कौन है, वो है किंग डंकन। तो ए इसका करेक्ट आंसर है। मैकलम इसका डंकन का बड़ा बेटा है। नेक्स्ट है दोस्तों हु किल्स डंकन. डंकन को कौन मारता है जो कि राजा थे स्कॉटलैंड के? मैकलम, Macbeth, मैकडफ या फिर ही कमिट सुसाइड। तो दोस्तों इसको जो मारता है आपको स्टोरी में समझ में आ ही गया होगा, Macbeth इसको मारता है। दोस्तों Macbeth के पास इसको मारने का सटीक रीजन होता है। क्यों? क्योंकि जो विचेस थी उन्होंने तीन भविष्यवाणी की थी कि तुम कोडर के राजा बनोगे। पहली भविष्यवाणी थी कि तुम कोडर के राजा बनोगे, राइट, वो तो ट्रू हो चुकी होती है, ठीक है, तो वो पहली सच हो चुकी है। दूसरी क्या थी, तुम स्कॉटलैंड के राजा बनोगे। तो मैक, Macbeth को जल्दी थी अपने राजा बनने की। और तीसरी जो भविष्यवाणी थी वो थी कि बैंकों की संतानें, बैंकों की सात पीढ़ियां स्कॉटलैंड की राजा रहेंगी। तो ये तीन भविष्यवाणी जो की थी विचिस ने, ये की थी। तो इसका करेक्ट आंसर जो है दोस्तों वो है Macbeth. Macbeth राजा डंकन को मारता है क्योंकि वो स्कॉटलैंड का राजा बनना चाहता है।
Who kills Macbeth? Macbeth को कौन मारता है? जो अंत होता है जब प्ले का तो Macbeth की भी हत्या कर दी जाती है। Macbeth को कौन मारता है? मैकडफ, बैंको, लेडी Macbeth और मैकलम। दोस्तों Macbeth को मैकडफ मारता है। मैकडफ है, ए है करेक्ट आंसर, जो Macbeth को मारता है प्ले के अंत में। Who does Lady Macbeth frame for the murder of Duncan? जब लेडी Macbeth डंकन के मर्डर की प्लानिंग करती है तो उसके उसमें वो किसको फ्रेम करती है कि उसका नाम लगा देंगे हम लोग राजा डंकन को मारने के बाद। मैकलम और डोनाल्बेन ये दोनों उनके बेटे हैं राजा डंकन के, इनको फ्रेम करती है कि इन, इन दोनों का नाम लगा देंगे क्योंकि इन्होंने सत्ता के लालच में चलो मार दिया, लोग मान भी सकते हैं इस बात को। और डंकन्स ड्रंकन बॉडीगार्ड्स, डंकन के जो डंकन यानी कि जिनको शराब पिला दी थी लेडी Macbeth ने, उनको, द पोर्टर और द Macbeth. दोस्तों इसको मारता तो डंकन को कौन है? Macbeth मारता है। किसके कहने पे मारता है? लेडी Macbeth के, क्योंकि Macbeth की सलाहकार जो है वो लेडी Macbeth ही है, उसकी वाइफ ही है। तो वो किसको फ्रेम करती है? लेडी Macbeth. लेडी Macbeth जो फ्रेम करती है वो इनको करती है, जो राजा के अंगरक्षक होते हैं उन सबको वो दारू पिला देती है और Macbeth से कहती है जाओ तुम राजा डंकन का मर्डर कर दो, और जो खून का इल्जाम है वो किसके सर पे आएगा? और डंकन के बॉडीगार्ड्स पे। तो बी इसका दोस्तों करेक्ट आंसर है। Who kills Banquo? Banquo को कौन मारता है? बैंको का भी इसमें मर्डर हो जाता है इस प्ले के अंदर। मैकडफ मारता है, फ्लियंस मारता है, Macbeth मारता है, या फिर एक group of murderers hired by Macbeth. इनको बैंको को कौन मारता है? दोस्तों बैंको की संतानें, विचिस की भविष्यवाणी के हिसाब से बैंकों की सात संतानें, सात पीढ़ियां आगे तक राजा बनती रहेंगी स्कॉटलैंड की। तो Macbeth क्या प्लान करता है? Macbeth ये प्लान करता है कि क्यों ना मैं बैंको को और उसके बेटे फ्लियंस को मरवा दूं, जिसके चलते मेरा ही शासन स्कॉटलैंड में बना रहेगा। तो ये सब इन दोनों को मरवाने के लिए, किन दोनों को मरवाने के लिए? बैंको को और फ्लियंस को मरवाने के लिए एक ग्रुप ऑफ मर्डरर्स हायर करता है। तो इनको वो बैंको को तो मार देते हैं लेकिन फ्लियंस को नहीं मार पाते। तो इसका जो डी आंसर है, करेक्ट आंसर है, वो किसको हायर करता है? ग्रुप ऑफ मर्डरर्स को हायर करता है। किसको मरवाने के लिए? बैंको को और फ्लियंस को। लेकिन वो फ्लियंस को तो नहीं मार पाते, लेकिन वो बैंको को मार देते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर जो है दोस्तों वो डी है।
नेक्स्ट है which of the following best describes Lady Macbeth's death. कौन सी, किस वजह से लेडी Macbeth की डेथ होती है? She dies off stage, she sleep walks off the palace wall, she declares her own guilt and stabs herself with a knife, Macbeth slays her in revenge of his own wife's murder. तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑफ स्टेज। Macbeth की वाइफ लेडी Macbeth इसमें मर जाती है, लेकिन वो ऑफ स्टेज मरती है। ये वो कैसे मरती है ये हमें पता नहीं चलता। जब हम प्ले के नेक्स्ट सीन में आते हैं तो पता चलता है कि लेडी लेडी Macbeth मर चुकी है। तो दोस्तों ऐसा नहीं था उसे किसी ने मारा था या उसने सुसाइड की थी, इस तरह का कुछ नहीं था। वो गिल्ट से अपने आप को सफर करती रहती थी, लेकिन जब प्ले में है तो प्ले में ऑफ स्टेज वो मरती है। William Shakespeare के प्लेज में कुछ करेक्टर्स ऐसे हैं जो ऑफ स्टेज में मरे हैं। तो मैं आपको उसकी एक सेपरेट लिंक, सेपरेट वीडियो बना के दूंगा कि कौन-कौन करेक्टर्स हैं William Shakespeare के प्लेज के जो ऑफ स्टेज मरे हैं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर जो है वो है ए, वो ऑफ स्टेज मरती है। क्वेश्चन नंबर 11 है, Whom does Macbeth see sitting in his chair during the banquet? Himself, Banquo's ghost, Duncan's ghost, Lady Macbeth. दोस्तों जब वो पार्टी रखता है Macbeth, Macbeth एक बहुत बड़ी पार्टी रखता है, वहां पे वो किस चीज की पार्टी देता है? जब वो राजा बन जाता है उसके बाद वो एक पार्टी ऑर्गेनाइज करता है। उस पार्टी में बहुत दावत में आते हैं लोग, लेकिन वो मर्डर्स को हायर करता है। जो ग्रुप ऑफ मर्डर्स उसने हायर किया था किसका, किसको मारने के लिए? बैंको को मारने के लिए और उसके बेटे को मारने के लिए। तो वो मार देते हैं उन्हें। मारने के बाद वो जो बैंको का घोस्ट है वो दिखाई देता है Macbeth को उसकी चेयर पे बैठा हुआ। तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बी। क्वेश्चन नंबर 12 है, who is the goddess of witchcraft in the play. Play में कौन जो थी वो क्वीन थी इन चुड़ैलों की जिसने भविष्यवाणी की थी? लेडी Macbeth, हैकेट और मिनर्वा। एंड डी है नन ऑफ the above. तो दोस्तों इसमें जो उन तीन चुड़ैलों की जो रानी थी वो थी हैकेट। हैकेट उनकी क्वीन थी, रानी जो चुड़ैल थी उनकी जो क्वीन थी वो थी हैकेट। इसका बी जो है दोस्तों करेक्ट आंसर है। Who kills Lord Seward son? जो लॉर्ड सिवार्ड है उसके सन को कौन मारता है? डंकन, लिनैक्स, Macbeth और रोस। दोस्तों इसमें लॉर्ड सिवार्ड, लॉर्ड सिवार्ड जो है उसको यहाँ पे हम यंग सिवार्ड के नाम से भी जानते हैं। वो इंग्लैंड के राजा के सेना का नायक जो है सिवार्ड, उसका बेटा है, जिसे हम यंग सिवार्ड के नाम से भी जानते हैं, जिसको ये मारता है। कौन मारता है दोस्तों? Macbeth मारता है। Macbeth ने उसको मार दिया था जब इंग्लैंड की सेना उससे युद्ध करने आई थी। Who flees Scotland to join Malcolm in England? Donalbain, Ross, Macduff और लेनेक्स। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है मैकडफ। मैकडफ भी मैकलम के पास चला जाता है उसको सपोर्ट करने के लिए, क्योंकि वो Macbeth से बदला लेना चाहते हैं राजा डंकन की मौत का। तो इसका करेक्ट आंसर जो है वो है सी, मैकडफ चला जाता है स्कॉटलैंड को छोड़कर। कहाँ चला जाता है? इंग्लैंड चला जाता है, क्योंकि वो इंग्लैंड में ही है मैकलम अभी, जो अपनी सेना को तैयार कर रहा है। तो Macbeth मैकडफ जो है उसकी हेल्प करने के लिए वहां पर चला जाता है। क्वेश्चन नंबर 15 है, which nation's army attack Scotland at the end of the play? Norway की सेना, फ्रांस की सेना, इंग्लैंड की सेना या फिर आयरलैंड की सेना। दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर है वो है इंग्लैंड की सेना। यंग सिवार्ड अपनी सेना को लेकर आता है स्कॉटलैंड पर आक्रमण करने के लिए। स्कॉटलैंड का जो अभी राजा है वो Macbeth है। Macbeth ने बहुत ही आतंक फैला रखा था स्कॉटलैंड में, और जो मैकलम और डोनाल्बेन है वो अपने पिता की मृत्यु का बदला लेने के लिए इंग्लैंड की सेना को लेकर आते हैं, और उसके साथ कौन भी होता है? मैकडफ भी उनके साथ होता है। तो जो लास्ट में किसकी सेना के साथ युद्ध होता है? इंग्लैंड की सेना के साथ। I hope दोस्तों ये सारे के सारे Multiple Choice Question Macbeth के आपको समझ में आ गए होंगे। जिन लोगों ने इसकी स्टोरी नहीं पढ़ी है वो स्टोरी को पढ़ लें, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। इस वीडियो में, इस लेक्चर में दोस्तों इतना ही। मिलते हैं एक नए लेक्चर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।